श्री गणेशाय नमः। जय हो सरस्वती माँ की, जय हो गुरु महाराज की। द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से तीसरा jyotirling mahakal baba ke pradurbhav ki katha। Ujjaini नगरी, जिसको अवंतिका भी कहते हैं, वो नगरी शिव को बहुत ही प्यारी है और कल्याणमयी है, पुण्यमयी है। उसी नगरी में एक वेद प्रिय नाम का ब्राह्मण रहता था। वो ब्राह्मण भी बहुत ही धर्मात्मा थे, पुण्यात्मा थे और वेद पाठी थे। कुछ समय बाद और वो अपने ही आश्रम में अग्निहोत्र किया करते थे, यज्ञ किया करते थे और शिव के भक्त थे। कुछ समय पश्चात उनकी तो मृत्यु हो गई, लेकिन उनके चार पुत्र थे जो कि उन्हीं के समान थे, उन्हीं के समान पुण्यात्मा थे, धर्मात्मा थे और वेद पाठी भी थे और शिव के भक्त थे। वो नित्य ही शिव की भक्ति में लीन रहा करते थे, शिव की भक्ति किया करते थे। उन्हीं दिनों में एक दूषण नाम का राक्षस था जो कि रत्नमाल पर्वत पर रहता था। उसने ब्रह्मा जी की तपस्या करके वर पाया और उनके वर के प्रभाव से बहुत ही बलशाली होकर अभिमानी हो गया और वो वेदों को, वेदों का नाश करते हुए, धर्मों का नाश करते हुए उसने उज्जैनी नगरी पर चढ़ाई कर दी और उज्जैनी नगरी के ब्राह्मणों को उसने सताना शुरू कर दिया। उज्जैनी नगरी में आकर उसने अपने चार राक्षसों को आज्ञा दी जो कि प्रलयाग्नि के समान थे कि सेनाओं को लेकर ब्राह्मणों को मार डालो, पकड़ो और बाँध दो। इस तरह उनके साथ व्यवहार करने लगे। लेकिन जो चार ब्राह्मण थे, शिव भक्त थे, वेद प्रिय ब्राह्मण के पुत्र, वो शिव की भक्ति में लगे हुए थे। उन्होंने पार्थिव शिवलिंग बनाकर और शिव के ध्यान में मग्न थे, शिव के ध्यान में लीन थे, इसलिए उन्होंने उन राक्षसों की इस बात को नहीं सुना और वो शिव में ही ध्यान मग्न रहे। जब उज्जैनी के सब ब्राह्मण भागने लगे और उन्होंने कहा कि भाग चलो, भाग चलो, तब उन पुत्रों ने कहा, शिव भक्तों ने कहा कि सबके रक्षा करने वाले शिव ही है, शिव के शरणापन्न हो जाओ, शिव के चरणों में शरण ले लो, सबकी रक्षा हो जाएगी। और वो ऐसा कहकर शिव के ध्यान में लीन हो गए। जब उस दूषण राम के राक्षस ने उन पर आक्रमण करना चाहा, उन्हें चोट पहुंचाना चाहा, तब उसी समय वो उनको छू भी नहीं पाया। और इतनी देर में जहाँ वो पार्थिव लिंग बनाकर पूजा कर रहे थे, शिव की आराधना कर रहे थे, उसी के पास एक जोर से आवाज के साथ एक गड्ढा हो गया और उस गड्ढे में शिव शंकर साक्षात प्रकट हो गए। और साक्षात प्रकट होकर शिव ने कहा कि हे दूषण, देख तेरे तेरे जैसे दुष्टों के लिए मैं महाकाल होकर प्रकट हुआ हूँ। और उन्होंने अपनी हुंकार मात्र से ही उस दूषण दैत्य और उसकी सारी सेना को नष्ट कर दिया। फिर उन्होंने शिव भक्तों से कहा कि शिव भक्तों शिव भक्तों से कहा कि हे ब्राह्मणों, हे वेद प्रिय के पुत्रों, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, तुम्हारी भक्ति से, शिव तुम्हारी आराधना से बहुत प्रसन्न हूँ, वर मांगो। तब उन्होंने कहा कि भगवान, हमें तो मोक्ष दीजिए और आप यहाँ सब जीवों के कल्याण के लिए, सबके जीवों के कल्याण के लिए, अरिष्टों को मिटाने के लिए यहाँ विराजमान हो जाइए, इस ज्योतिर इस पार्थिव लिंग में समाहित हो जाइए। तब भगवान ने उनकी प्रसन्नता के लिए वो उस शिवलिंग में समाहित हो गए और महाकाल के नाम से विख्यात हो गए। जो भी उपासक, जो भी भक्त महाकाल बाबा के दर्शन करता है, पूजन करता है, उसके सारे अरिष्ट समाप्त हो जाते हैं, उसकी सारी आपत्तियाँ, विपत्तियाँ समाप्त हो जाती हैं और वो भोग और मोक्ष को भी पा जाता है और सभी मनोरथ उसके पूर्ण हो जाते हैं। जय हो महाकाल बाबा की।